हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Exam Academy के इस इंफॉर्मेशनल प्लेटफॉर्म पर, जहां हम आप सभी तक भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी, किसी स्टेट या किसी नेशनल इंस्टीट्यूशन से अगर टीचिंग या नॉन टीचिंग पोजीशन पर किसी भी तरीके का कोई रिक्रूटमेंट निकल कर आता है तो उसका इन्फॉर्मेशन हम वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते रहते हैं। यहाँ आज हम इस नोटिफिकेशन में बात करेंगे श्री Vishakarma skill university. ये एक स्टेट गवर्नमेंट के अंतर्गत वर्क करने वाली यूनिवर्सिटी है, गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा में ये इस्टेब्लिश्ड है। तो इसी यूनिवर्सिटी से एक नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया है गेस्ट फैकल्टीज़ में, और यहाँ किसी तरीके का कोई रिटेन एग्ज़ाम आपका नहीं लिया जाएगा, सिर्फ और सिर्फ आपको इंटरव्यू देने हैं। जो लोग भी यहाँ शॉर्टलिस्टेड रहेंगे उनका इंटरव्यू कराया जाएगा और जो इंटरव्यू में क्वालिफाइड होंगे उन्हें यहाँ पर अपॉइंट कर लिया जाएगा। तो आज हम इसी टॉपिक पर डिस्कस करेंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें ताकि इस तरीके का सभी अपडेट आपको समय पर मिलता रहे। यहाँ पर जो नोटिफिकेशन पब्लिश किया हुआ है इस यूनिवर्सिटी की तरफ से, वो 16 नवंबर 2024 को पब्लिश किया गया था ऑफिशियल वेबसाइट पर। आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर ये नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी ये नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो यूनिवर्सिटी है फर्स्ट गवर्नमेंट skill university है जो इस्टेब्लिश्ड हुई थी हरियाणा में, और यहीं से ये नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया है। यहाँ पर यूनिवर्सिटी के द्वारा आप सभी को इनवाइट किया गया है, जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं या जो एलिजिबल कैंडिडेट हैं वो आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर 26 नवंबर 2024 का डेट मेंशन है और इस डेट से पहले ही आपको यहाँ अपना एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई कर लेना है। और जो सीटें हैं यहाँ पर वो गेस्ट अपीयरेंस के लिए निकल कर आई हुई हैं। हम यहाँ पर देख लेते हैं कौन से पोस्ट पर आवेदन मांगे जा रहे हैं। तो रोबोटिक्स एंड ऑटोमोशन में यहाँ पर आवेदन मांगे गए हैं, जिसमें क्वालिफिकेशन जो है वो एमटेक रखा गया है इलेक्ट्रॉनिक्स में, डोमेन एंड कंप्यूटर साइंस और मैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग से आप लोगों ने अगर मास्टर्स किया हुआ है आप एलिजिबल हैं। साथ में आप लोगों के पास कुछ एक्सपीरियंस भी मांगे गए हैं, जिसमें प्रोजेक्ट वर्क का एक्सपीरियंस यहाँ पर आप लोगों से मांगा गया है। अगर आप लोगों के पास है ये एलिजिबिलिटी तो आप आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद कंप्यूटर साइंस एंड IT से आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसमें क्वालिफिकेशन जो है एमटेक आप लोगों का कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में है और यहाँ स्पेशलाइजेशन जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का है, तो आप आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद जो रिक्रूटमेंट है वो ग्राफिक डिज़ाइन एंड कम्युनिकेशन से निकल कर आया हुआ है। इसमें जो क्वालिफिकेशन है वो बैचलर्स मांगे गए हैं और या फिर आपके पास मिनिमम फोर इयर्स का डिप्लोमा हो रिलेटेड स्ट्रीम में, तो आप एलिजिबल रहेंगे आवेदन करने के लिए। साथ ही साथ अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो आपसे मास्टर्स मांगे गए हैं यहाँ पर, और industrial design, visual communication, fine art, applied art, architecture से रिलेटेड जो सब्जेक्ट है इनमें अगर आप लोगों ने मास्टर्स किया हुआ है तो आप एलिजिबल रहेंगे। मैनेजमेंट का पोस्ट है जिसमें आप बैचलर्स डिग्री में अगर आप लोगों ने बैचलर किया हुआ है या फिर मास्टर्स किया हुआ है एडमिनिस्ट्रेशन में, पीजीडीएम में सीए आपने किया हुआ है, आईसीडब्ल्यूए किया हुआ है या फिर एमकॉम आपका है फर्स्ट क्लास में, आप, आप आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर टू इयर्स का प्रोफेशनल एक्सपीरियंस भी मांगे गए हैं। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं, जो लोग आवेदन करना चाहते हैं, वो लास्ट डेट से पहले आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर इंडिया का कोई भी सिटीज़न जो भारत के किसी भी स्टेट में रहता हो वो आवेदन कर सकता है और उसको आवेदन फीस में यहाँ आप देख सकते हैं एक हज़ार रुपये देने होंगे अगर वो जनरल कैटेगरीज से बिलोंग करता है। वहीं अदर्स जो कैटेगरीज हैं जिसमें शेड्यूल कास्ट और बैकवर्ड क्लास या फिर एक्स सर्विस मैन के साथ साथ वुमेंस और ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट हैं, उनको दो सौ पचास रुपये आवेदन फीस देने होंगे। और फिजिकल डिसेबल के जो कैंडिडेट हैं उन्हें आवेदन फीस में एग्जेम्प्टेड रखा गया है, किसी भी तरीके का एप्लीकेशन फ़ीस आपको पे नहीं करना होगा। ऑनलाइन मोड से यहाँ पर आपको जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो पे करना होगा। इस वेबसाइट का आप यूज़ कर सकते हैं और साथ ही साथ इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप आवेदन भी कर सकते हैं। यहाँ पर जो लोग भी फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं वो आप देख सकते हैं, दो सीटें जो है रोबोटिक्स एंड ऑटोमोशन से मांगे गए हैं और कंप्यूटर साइंस एंड IT से पाँच सीटें हैं। ग्राफिक डिज़ाइन में एंड कम्युनिकेशन में यहाँ पर एक सीट है। मैनेजमेंट में यहाँ पर दो सीटों पर आवेदन मांगे गए हैं। एक सीट यहाँ पर फाइनेंस के लिए है और दूसरी सीट एचआर में है जो एडवांस कंप्यूटर नॉलेज में यहाँ पर रखे गए हैं। तो जो लोग भी यहाँ पर गेस्ट फैकल्टीज़ में टीचिंग के पोजीशन में आवेदन करना चाहते हैं वो लोग लास्ट डेट से पहले आवेदन कर सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं आपकी जो इंटरव्यू है वो उसकी रिपोर्टिंग टाइमिंग यहाँ पर सुबह के नौ बजे का रखा गया है। आप ऑफिस डीन जो एकेडमिक अफेयर है वहाँ पर आपको उपस्थित होना है और अपना इंटरव्यू देना होगा। तो आप लोगों को अपना सारा डॉक्यूमेंट्स लेकर 26 नवंबर 2024 तक यूनिवर्सिटी के इस कैंपस में उपस्थित होना है, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का वर्क कराना है, उसके बाद अपना इंटरव्यू आप लोगों को देना होगा। तो इस वीडियो में इतना ही। इस तरीके के और भी इन्फॉर्मेशन हम आप लोगों तक समय-समय पर पहुंचाने का प्रयास करते रहेंगे। मिलते हैं एक नए वीडियो में किसी नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए thank you so much.